दोस्तों 1inch Coin की प्राइस की बात करें तो अब इसकी प्राइस 4.31 यूएसडीटी चल रही है। इसकी प्राइस में एक अच्छा खासा करेक्शन है और एक करेक्शन मोड में है। इसकी प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करें, कहाँ पर इसको सपोर्ट एरिया है, कहाँ पर इसको एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा और किन एरियाज़ पर आपके लिए एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं, और अगर आपने एंट्री ले रखी है तो कौन से एरियाज़ है जहाँ पर आपको प्रॉफिट बुक करना है और लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से हम चीज़ों को समझेंगे। इसके अलावा अभी तक आपने अगर CoinDCX app download नहीं किया तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का इथेरियम एज साइन अप बोनस और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी इथेरियम अर्न कर सकते हो। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में, यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे तभी आपको बोनस देखने को मिलेगा। अभी इसकी प्राइस 4.3 यूएसडीटी चल रही है और एक अच्छे खासे करेक्शन मोड में है। वनडे के चार्ट में अगर हम देखें तो यहाँ एक अच्छी खासी स्पाइक हुई थी, जहाँ मार्केट में एक सडन डंप देखने को मिला था। वहीं हमें 1inch Coin में एक बहुत अच्छी स्पाइक देखने को मिली थी और ऑलमोस्ट वहाँ से इसकी प्राइस जो है वो 90 परसेंट हंड्रेड परसेंट अप हुई थी। ऑलमोस्ट 3.8 यूएसडीटी से इसकी प्राइस में स्पाइक हमें देखने को मिला था और प्राइस 7.73 को टच किया था, एक नए हाई की तरफ गया था और अपने जो ऑल टाइम हाई है उसको क्रॉस नहीं कर पाया क्योंकि वो एक हेवी रेजिस्टेंस था और आज बहुत ज़्यादा वॉल्यूम मिला था और वहाँ पर ठहरना बहुत ही मुश्किल था क्योंकि उतना ही सेल आउट भी देखने को मिलता है। लेकिन ये एक चीज़ थी कि एक सडन डंप था यहाँ पर, तो ज़्यादा सेल आउट देखने को नहीं मिला। सारे जो ऐप्स वगैरह थे उनमें जो सर्वर प्रॉब्लम आ गई थी, तो यहाँ से अच्छी खासी स्पाइक थी। फिर इसने जो कैंडल क्लोज करी थी वो ऑलमोस्ट सिक्स यूएसडीटी पर करी थी, जो कि एक रेजिस्टेंस है इसके लिए। सिक्स यूएसडीटी से सिक्स पॉइंट थ्री वाला एरिया जो है इसके लिए एक हैवी रेजिस्टेंस है और ये एरिया इसको ब्रेक करना बहुत ज़रूरी है, तभी ये अपना ऑल टाइम हाई क्रॉस करके नया ऑल टाइम हाई बनाएगा। इसका जो ऑल टाइम हाई है वो ऑलमोस्ट एट यूएसडीटी है, तो वहाँ तक पहुँचने में आपका जो अमाउंट है वो हंड्रेड परसेंट अप हो जाएगा। तो एक जो सपोर्ट एरिया है वो इसके लिए ऑलमोस्ट अगर बात करें तो 3.8 से लेकर 4 यूएसडीटी वाला जो एरिया है वो इसके लिए एक सपोर्ट एरिया, जो प्रीवियस इसका रेजिस्टेंस था वो इसके लिए एक अभी मेजर सपोर्ट एरिया बनकर आया है। तो 3.8 से लेकर के 4 यूएसडीटी वाला एरिया जो है इसके लिए एक मेजर सपोर्ट है। तो इन एरियाज पर आपको नज़र रखनी है। अगर इसकी प्राइस 4 यूएसडीटी पर आती है और आ भी जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा है फोर वन फिफ्टीन मिनट के चार्ट में देखें तो यहाँ पर 4.14 टच किया था इसने और यहाँ 4.3 इसी एरिया में अभी ये घूम रहा है। वन आवर के चार्ट में देखें तो यही एरिया इसने मेंटेन करके रखा हुआ 4.5 से लेकर के तो ऑलमोस्ट 4 यूएसडीटी वाला एरिया जो है इसी के बीच में बहुत दिनों से घूम रहा है। फोर आवर के चार्ट में भी देखें तो प्रीवियस स्पाइक से पहले प्रीवियस स्पाइक से लेकर के अभी तक का जो एरिया है इसी के बीच में ये घूम रहा है। फोर यूएसडीटी से लेकर फोर पॉइंट सेवन टच किया था तो इसी एरिया में घूम रहा है। तो ये एरिया इसने क्या एक करेक्शन मोड में इस एरिया में एक सपोर्ट मेंटेन करके रखा है थ्री पॉइंट एट से लेकर फोर यूएसडीटी वाला। तो अभी इसकी प्राइस में हो सकता है कि वापस फोर यूएसडीटी वाला एरिया टच करे, लेकिन चांसेस अभी आप वहाँ जाने के चांसेस कम हैं। लेकिन क्योंकि जो अभी जिस टाइप से ये डाउन हुआ है, थोड़ा सा दो तीन कैंडल्स ग्रीन कैंडल बनने की कोशिश कर रहा है, कर रही है, स्पाइक की कोशिश हो रही है, लेकिन उस टाइप की स्पाइक नहीं हो पा रही है। तो अभी चांसेस है कि इस एरिया को टच करेगा ये 4.7 वाले एरिया को वापस से, और वापस से फाइव यूएसडीटी तक जाएगा। और अगर अच्छा वॉल्यूम मिलता है तो ये जो सिक्स यूएसडीटी वाला एरिया है जो कि रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है इसको, इसको ये चार से पाँच दिन में ब्रेक कर देगा। दो, दो अच्छी खासी कैंडल चाहिए इसको, एक कैंडल फाइव यूएसडीटी के ऊपर रहे, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल वापस ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट की बनती है तो वहाँ ये ब्रेक कर देगा। तो यही है, आपको फोर, फोर यूएसडीटी पर अगर मिलता है तो आपके लिए बिल्कुल बहुत ही सेफ एंट्री रहेगी। अगर Bitcoin में किसी टाइप की नेगेटिव न्यूज़ नहीं आती है, मार्केट में किसी टाइप की नेगेटिव न्यूज़ नहीं आती है, तो आप इसको 3.8 से नीचे नहीं देखेंगे और इससे ऊपर ही रहेगा फोर यूएसडीटी। तो फोर पर रहता है तो बहुत ही आपके लिए सेफ एंट्री है, लेकिन 4.15 या 4.2 पर आप 50% अमाउंट से एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि चांसेस कम है कि 4 वाली एंट्री आपको मिल पाए। मिलती है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको वही लिमिट लगा के रखें और कैंडल पैटर्न को देखते रहें। 4.15 से लेकर 4.2 एंट्री सेफ है बिल्कुल, और उससे नीचे अगर थोड़ा सा आता है 50% अमाउंट ले, उससे नीचे आता है तो 4 वाले एरियाज पर एंट्री आप ले लें। इस एरिया पर आप एंट्री लेते हैं तो ऑल टाइम हाई में आपका जो अमाउंट है वो ऑलमोस्ट टू एक्स हो जाएगा। तो फर्स्ट जो रेजिस्टेंस को फेस करने को मिलेगा 5.8 से लेकर के 6.1 वाला जो एरिया है, ये इसके लिए हेवी रेजिस्टेंस है। ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो ऑल टाइम हाई की ओर बढ़ेगा और ऑल टाइम हाई क्रॉस करके, और अगर उससे ऊपर क्लोज रहती है अगर इसकी कैंडल वन डे की डेली क्लोजिंग अगर एट यूएसडीटी के ऊपर रहती है तो फिर थोड़े करेक्शन मोड के बाद वापस से स्पाइक हमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट टारगेट हमारे ten U S D T, twelve U S D T, fifteen U S D T हम दिसंबर लास्ट तक इसको देख सकते हैं। लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छा खासा कॉइन है, अच्छा खासा पोटेंशियल इसमें। हम इसको ऑलमोस्ट कहें वन थाउजेंड I N R से ऊपर देख सकते हैं और लॉन्ग टर्म के हिसाब से फिफ्टीन ट्वेंटी यूएसडीटी भी देख सकते हैं। तो ये एरियाज आपको इन एरियाज पर नज़र रखनी है और प्रॉफिट बुक करते रहिएगा। जैसे अच्छी खासी स्पाइक अगर होती है वन डे में, डायरेक्ट यहाँ से अपना जो सिक्स यूएसडीटी वाला एक ही दिन में क्रॉस करता है, सेवन यूएसडीटी पहुँचता है, सेवन से ऊपर पहुँचता है, तो प्रॉफिट बुक कर लेना, क्योंकि इसी टाइप का पैटर्न वापस से हमें देखने को मिल सकता है अगर इस टाइप की स्पाइक होती है तो, क्योंकि यहाँ से अगर ये फोर पॉइंट आपने फोर पॉइंट टू या थ्री में एंट्री ली ले रखी है और सिक्स वाला एरिया डायरेक्ट ब्रेक करता है तो ऑलमोस्ट आपको फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट रहेगा। तो फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट एज अ ट्रेडर और शॉर्ट टर्म के हिसाब से भी आप प्रॉफिट बुक कर लें। और वापस से आपको फाइव के नीचे एंट्री मिल जाती है इसमें, तो वापस आप एंट्री ले लें क्योंकि वहाँ आपको प्रॉफिट ही रहेगा। इन एरियाज पर वापस करेक्शन मोड में आ सकता है और अगर फिर सिक्स के ऊपर कैंडल क्लोज करता है तो फिर आपको एंट्री मिलना आ, मुश्किल हो सकती है। तो दूसरे कॉइन्स है हमारे पास, ऐसा नहीं है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से होल्ड करते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, फिर आपको ज़्यादा देखना ही नहीं है। बाकी यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते हैं, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ पे है ताकि आपको कैंडल पैटर्न वगैरह समझ में आए, आप थोड़ा सा इसमें चीज़ें समझ पाएँ कहाँ पर स्पाइक एक्सपेक्टेड है। बाकी खुद का टीए खुद का रिसर्च ज़रूर करें और क्रिप्टो में अगर नए हैं तो बहुत ही संभल कर आपको रहना है, चीज़ों को अच्छे से देखना है, बहुत ही थोड़े अमाउंट से आपको धीरे धीरे सीखना है और वही अमाउंट लगाना जो ऑलमोस्ट आप eight to ten month hold कर सको। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना है क्योंकि इस टाइप के वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.